Example हम लोग डिस्कस करेंगे, एग्जाम्पल नंबर 16, और हमारा क्वेश्चन है 15 persons do a certain piece of work in 14 days, 40 days. 15 persons do a certain piece of work in 40 days, यानी 15 आदमी मिल करके एक काम को 40 दिन में करते हैं। कितने दिन में? एक काम को ना, याद रखिएगा। How many persons will be needed to complete 1/4 of the work in 15 days? उसी काम का अगर मैं 1/4 पार्ट करवाना चाहता हूं और 15 दिन में करवाना चाहता हूं तो मुझे कितने आदमी लगेंगे? ठीक है ना, सिचुएशन समझिए। 15 आदमी हैं, कितने? 15 आदमी, और एक काम को करना चाहते हैं तो 15 आदमी मिल करके उस काम को 40 दिन लगाते हैं तब कंप्लीट होता है। ठीक है, 15 आदमी 40 दिन में एक काम कंप्लीट करते हैं। उसी काम का हम चाहते हैं 1/4 हिस्सा पूरा हो जाए। कितना हिस्सा? यानी 1/4 मतलब समझ रहे हैं ना, 1/4 पार्ट मतलब टोटल काम है, उस काम के 4 हिस्से करिए। कितने हिस्से? तो एक हिस्सा कितना कहलाएगा? 1/4। दो हिस्सा 2 आउट ऑफ 4, तीन हिस्सा 3 आउट ऑफ 4, चार हिस्सा 4 आउट ऑफ 4, तो 4/4 1। तो एक पूरे काम को 4 टुकड़े में बांटे, 4 हिस्से किए, उसमें से एक हिस्सा काम क्या कहलाएगा? 1/4। समझ गए ना? पूरा काम 40 दिन में करते हैं 15 आदमी, इस पूरे काम को 4 हिस्से में बांट दीजिए, उसमें से एक हिस्सा जो बना वो एक हिस्सा कितना बना? 1/4 कहेंगे उसको, 1 आउट ऑफ 4, 4 हिस्से, उसमें से एक टुकड़ा, तो 1 आउट ऑफ 4। और मैं इस काम को कितने दिन में करवाना चाहता हूं? 15 दिन में करवाना चाहता हूं, यानी ये 1/4 वाला पार्ट जो बचा है इस काम को 15 दिन में करवाना है, कितने आदमी लगेंगे? समझ गए ना? क्वेश्चन समझ में आया या नहीं आया? आ गया? तो जरा सा सोचिए कि कैसे बनाएंगे। ऐसे क्वेश्चन हम पहले बना चुके हैं एग्जाम्पल में इससे पहले, ठीक है। अटेंड किया ना क्लास आपने? नहीं किया? मिस कर गए, मिस कर गए ना। चलिए ठीक है, इससे पहले के लेक्चर आपने अटेंड किए ना, बेसिक लेक्चर्स, उससे कवर अप हो जाएगा, कोई घबराने की बात नहीं है ना। बड़े अच्छे क्वेश्चंस हैं, याद रखिएगा, और ऐसे क्वेश्चन बोर्ड में रहते हैं, एग्जाम्पल से भी रहेंगे, इंटेक्स्ट से भी रहेंगे, जहां से आएगा वहां से रहेंगे। कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन रहते हैं। आज 9th वाला पेपर आया ना Maths का, उसमें बीच बीच में जो ट्राई this के क्वेश्चन रहते हैं ना, एग्जाम्पल के अलावा ट्राई this के क्वेश्चंस थे, तो आप तो धोखे में हैं, फिर कहीं से भी क्वेश्चन आएगा बोर्ड में, एग्जाम्पल से भी आएगा, याद रखिएगा ना।
इसलिए मैं सारे एग्जाम्पल्स कंक्लूड कर रहा हूं, इसलिए आपको इसको प्रैक्टिस करना है बढ़िया से, पेपर में आता है एग्जाम्पल ना, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं अपन। तो कितने आदमी हैं जो 40 दिन में काम कंप्लीट करते हैं? 15 आदमी, 15 पर्सन, और काम एक, और दिन कितने लग रहे हैं? 40 दिन। देखिए कैसे बना रहे हैं ना। 15 पर्सन्स टेक्स कितना दिन? 40 दिन। 15% takes 40 days to complete कितना काम? 1। समझ आया? 15 आदमी 40 दिन लेते हैं एक काम कंप्लीट करने के लिए, ठीक है, ठीक है ना। 15 आदमी कितने दिन? 40 दिन में एक काम कंप्लीट करते हैं। तो कितने आदमी लगेंगे अगर मैं इसी काम का, ये एक काम है ना, इसी काम का 1/4 पार्ट मैं कंप्लीट करवाना चाहता हूं सिर्फ 15 दिन में, तो मुझे टाइम पता है 15 दिन रखना है, और मुझे काम पता है 1/4 करना है, तो 1/4 पार्ट उस वर्क का 15 दिन में कितने आदमी करते हैं? क्वेश्चन समझे? जैसे एक काम को 40 दिन में 15 आदमी कंप्लीट कर लेते हैं, तो अगर ये वर्क 1/4 हो जाए, ये टाइम 15 डेज हो जाए, तो कितने आदमी लगेंगे ये निकालना है। थोड़ा सा विजुअलाइजेशन करिए दिमाग में, पिक्चर साफ समझ में आ जाएगी, ठीक है ना। देखिए हम क्या करते हैं, कंपैरिजन करने के लिए लेवल बराबर कर लेते हैं। अभी इसमें हमको एक कंप्लीट काम, 40 दिन का टोटल टाइम पीरियड और टोटल मजदूर 15 हमको पता है। हम क्या करें कि हम ये भी इसका चेक कर लेते हैं कि जब ये काम कंप्लीट होता है तो कितने दिन लगते हैं। तो कंप्लीट काम को 40 दिन लगते हैं, तो इसी के अगर 1/4 कंप्लीट करना हो तो कितने दिन लगेंगे? तो जाहिर सी बात है बीच में कौन सा साइन है। अगर मैं इसको 1/4 करता हूं तो इसको भी क्या करना पड़ेगा, क्योंकि ये और ये आपस में कैसे हैं, बराबर। अगर मैं इसको 1/4 बनाता हूं तो इसको भी क्या करूंगा, 1/4 बनाऊंगा, 4 से डिवाइड करूंगा तो 1/4 बन जाएगा। समझ रहे हैं कि नहीं? तो ये डेटा कैसे बन जाएगा देखिएगा ना। देयरफॉर 15 पर्सन्स टेक्स, इसको मैं 1/4 कर रहा हूं, 1/4 वर्क बनाने के लिए अगर मैं इसको 4 से डिवाइड कर रहा हूं, इसको भी 4 से डिवाइड करना पड़ेगा, तब तो दोनों बराबर होंगे, बीच में तो बराबर ना है, ठीक है। इसको 4 से डिवाइड करिए, इसको 4 से डिवाइड करिए, ये ठीक है। ये कितना हो गया? 10 हुआ ना, हाँ, this is 10 days. ठीक है, तो 15 आदमी अगर इसी काम का 1/4 पार्ट कंप्लीट करें तो कितने दिन में कर देंगे? 10 दिन में कर देंगे। अब पिक्चर समझ आया? 1/4 वर्क हमको टोटल करवाना है, दूसरे का भी 1/4 ही करवा रहे हैं ना, और 15 दिन में करवा रहे हैं, तो कितने आदमी लगेंगे ये पूछ रहा है। इसमें देखिए 1/4 कंप्लीट कराने के लिए 10 दिन में हम कंप्लीट कराते हैं, कितने आदमी लगते हैं? 15 आदमी लगते हैं। और अगर मुझे यही काम 15 दिन में करवाना हो तो कितने आदमी लगेंगे? यही क्वेश्चन है ना। तो कितने आदमी लगेंगे वही तो नहीं पता, तो क्या मान लें अपन? एक्स पर्सन लगेंगे। ठीक है, देखिए उसका पिक्चर कैसे बनाते हैं। Now let X person takes 15 days to complete 1/4 work. ये समझ आया आपको? ये आया समझ में? हमने मान लिया कि एक्स आदमी 15 दिन में 1/4 पार्ट कंप्लीट करते हैं। क्वेश्चन यही है ना, लैंग्वेज आपका अलग हो सकता है, सेंटेंस आपका डिफरेंट हो सकता है, लेकिन बनाने का तरीका वही होना चाहिए। समझ गए? ठीक है, तो 1/4 पार्ट 10 दिन में कंप्लीट करते हैं 15 लेबर, 1/4 पार्ट 15 दिन में कंप्लीट करवाने कितने लेबर लगेंगे? एक्स लेबर लगेंगे। अब थोड़ा सा सोचिए, वर्क बराबर है, बराबर है। इस सेम वर्क को जब 15 मजदूर मिलते हैं, ध्यान से देखिए, जब 15 लेबर लगते हैं तो कितने दिन में कर देते हैं? इसको मैं 10 लिख दूं ना मिटा के, तो समझ रहे हैं आप, 10 डेज। ठीक है, समझे ना? 15 मजदूर मिलके 10 दिन में उस काम को कर देते हैं। तो अगर मैं इसी काम को 15 दिन में करवाना चाहता हूं, 10 दिन के बजाय 15 दिन में, तो मुझे मजदूर ज्यादा लगाने पड़ेंगे कि कम लगाने पड़ेंगे? 15 मजदूर 10 दिन लेते हैं, तो कितने मजदूर 15 दिन में उसी काम को कंप्लीट करेंगे? काम तो वही है, 1 4 1 4 सेम वर्क। समझे? जरा बताइए, ज्यादा आदमी कम दिन लेंगे, कम आदमी ज्यादा दिन लेंगे, या कम आदमी कम दिन ले रहे हैं, कम आदमी ज्यादा दिन लेंगे? क्या लगता है आपको? है ना? अगर 15 आदमी मिलकर 10 दिन ले रहे हैं, तो अगर मैं दिन बढ़ाता हूं तो आदमी बढ़ जाएंगे कि घट जाएंगे? हाँ, अगर ये पिक्चर आप नहीं बना पा रहे हैं तो आप आगे नहीं बना पाएंगे, याद रखिएगा।
नंबर ऑफ वर्क तो वही है ना, वही सेम काम 10 दिन में 15 लोग कर देते हैं, तो 15 दिन में कितने लोग करेंगे? कम लोग करेंगे कि ज्यादा लोग करेंगे? दिन ज्यादा हो रहा है, दिन ज्यादा हो रहा है तो आदमी क्या हो जाएंगे? आदमी कम हो जाएंगे, तभी तो ज्यादा दिन लेंगे। समझ रहे हैं कि नहीं? आदमी कम हो रहे होंगे तभी तो ज्यादा दिन ले रहे हैं। तो देखिए अगर एक क्वांटिटी बढ़ती है तो दूसरी क्वांटिटी क्या हो रही है? घट रही है। नंबर ऑफ पर्सन कम हो जाएंगे तभी तो ज्यादा दिन लगेगा। ज्यादा पर्सन होते तो कम दिन लगता है ना, और ज्यादा दिन लग रहा है तो पर्सन कैसे होंगे? कम होंगे। तो एक क्वांटिटी बढ़ी तो दूसरी क्वांटिटी घट गई। कैसा प्रपोर्शन है ये? Inverse proportion. और इनवर्स प्रपोर्शन बनाने का तरीका याद है ना? सेम सेम क्वांटिटी का ratio proportionate to same same quantity का रेशियो। समझ आया कि नहीं आया? Therefore this is inverse proportion. समझ आया? This is inverse proportion, क्योंकि एक क्वांटिटी बढ़ी तो दूसरी क्वांटिटी घट जाएगी। आप चाहें तो इसको इलाबोरेट करके लिख सकते हैं कि number of person and time required are inverse proportion to each other. ठीक है, लिख सकते हैं ना। दो क्वांटिटी कौन कौन सी है? एक नंबर ऑफ पर्सन और एक टाइम। तो time and number of person are inversely proportionate to each other. एक बढ़ता है तो एक घटता है। ठीक बात। आप कैसे बनाएंगे बोलिए? किसी भी चीज का रेशियो ले सकते हो। नंबर ऑफ पर्सन, तो इस किसका रेशियो लूं साथ में? Number of person. Number of person, number of person का रेशियो किसके बराबर होगा? Number of days, number of days के बराबर होगा। तभी तो बोलेंगे दोनों रेशियो प्रोपोर्शन है आपस में। जब रेशियो बराबर होते हैं तो प्रोपोर्शन कहलाते हैं quantities. Proportionate to number of days is to number of days, या टाइम रिक्वायर्ड, टाइम रिक्वायर्ड भी लिख सकते हैं, टाइम टेकन, टाइम टेकन भी लिख सकते हैं। समझे? पक्का? हाँ। अब यहां पर असली खेल है। अब आप कैसे कैसे रेशियो लेंगे, किसको किसको क्या लिखेंगे, ठीक है। तो देखिए 15 और ये x, कौन बड़ा है? 15 बड़ा है कि x बड़ा है? 15 बड़ा है। अगर दिन ज्यादा होते हैं तो ये कम हो जाएगा। तो अगर मैं ज्यादा is to कम का रेशियो लेता हूं तो टाइम भी कैसे लेना पड़ेगा? ज्यादा is to कम लेना पड़ेगा। समझ रहे हैं? अगर आप 15 is to x का रेशियो लेते हैं तो जाहिर सी बात है ये ज्यादा है ये कम है, तो टाइम का रेशियो भी कैसे लेंगे? ज्यादा से कम लेंगे। समझ आया? तो कैसे लेना पसंद करेंगे, ज्यादा से कम कि कम से ज्यादा? कम से ज्यादा, कम से ज्यादा ले लें। ये कम है, कम वाला है ना ये, और ये ज्यादा, सो कम is to ज्यादा, तो प्रोपोर्शनेट टू, यहां भी क्या लेना पड़ेगा, कम से ज्यादा। कम कौन है ये, ज्यादा कौन है ये, सो this is 10 is to 15। ठीक है, अब बाकी आप जान रहे हो, इसको हम लिखेंगे यहां। देखिए डायरेक्ट आप कर सकते हैं बिना रेशियो पेशियो में लिखे। कैसे? आपको पता है जब भी चार क्वांटिटी आपस में प्रोपोर्शनल होती हैं तो एक्सट्रीम टर्म के मल्टीप्लीकेशन किसके बराबर हो जाते हैं, मिडिल टर्म के मल्टीप्लीकेशन के बराबर। डायरेक्ट लिख सकते हैं, और नहीं समझ में आ रहा है तो ये अपॉन ये, ये अपॉन ये, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, दो स्टेप के बाद तो वहीं पहुंचोगे ना जो अभी हम डिस्कस कर रहे हैं। तो कैसा करना पसंद करेंगे आप, दो स्टेप लगा लें कि नॉलेज लगा लें? एक्सट्रीम मिडिल टर्म वाला दो स्टेप लगा लें, है ना। वाह, x upon 15 is equal to, देखिएगा मैं बताता हूं कहां पर पहुंचने वाले हैं ना, this is 10 upon 15। अब हम क्या करें, ये मल्टीप्लाइड बाय ये, ये मल्टीप्लाइड बाय ये, cross multiply, so this is 15x is equal to 15 multiplied by 10। ठीक है, ठीक है, यहीं तो पहुंचते। देखिए जरा, ये दो स्टेप हमारे बेकार चले गए ना। एक्सट्रीम टर्म का मल्टीप्लीकेशन किसके बराबर होता है, मिडिल टर्म के मल्टीप्लीकेशन के बराबर। ये देखो x multiplied by 15, x multiplied by 15, it is equal to 15 multiplied by 10, middle term का मल्टीप्लीकेशन दोनों बराबर आया समझ में? तो ये स्टेप बच जाता, यही पहुंच जाते डायरेक्ट। ठीक है, अब x निकालना है आपको, so this is 15 multiplied by 10 divided by 15 cancel, so x कितना आया, 10 आ गया। और x हमारा क्या था, नंबर ऑफ पर्सन, सो कितने आदमी लगेंगे, 10 आदमी उसी काम को 15 दिन में करेंगे जिस काम को 15 आदमी 10 दिन में करते थे। एक दूसरे का उल्टा है ना, 15 आदमी 10 दिन में कर रहे हैं तो 10 आदमी 15 दिन में कर रहे हैं उसी काम को। समझ आया? पक्का नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, example number 17। Two taps A and B can fill a tank in 30 minutes and 40 minutes respectively. एक टंकी है जो हमारे छत पर रखी हुई है, सिंटैक्स जिसको बोलते हैं, ठीक है, एक टंकी है ना। उस एक टंकी को मैं कभी एक नल से भरता हूं, कभी दूसरे नल से भरता हूं। मेरे पास दो नल हैं, कितने नल? दो टैप हैं, एक टैप का नाम है ए और दूसरे टैप का नाम है बी। जब मैं ए वाला नल चालू करता हूं, ए टैप, तो ये टंकी को भर देता है पूरा फुल, कितने मिनट में? 30 मिनट में। और जब इस नल से भरने के बजाय बी वाले टैप से भरते हैं, इस नल को चालू करेंगे बी वाले को, तो ये भी टंकी भर देता है, लेकिन ये कितना टाइम लेता है? 40 मिनट लेता है। दोनों नल का कहानी समझ आ गया आपको? टंकी वही है, 1000 लीटर की मान लो, ठीक है।
हाँ, a third tap C can empty the tank in 60 minute. उसी सिंटेक्स के, उसी टंकी के नीचे में एक नल लगा हुआ है, सिंटेक्स में लगाते हैं ना नीचे नल खाली करने के लिए। जब मैं उस सी वाले टैप को खोलता हूं जो सिंटेक्स में लगा है, टंकी में लगी है, तो वो पूरी टंकी खाली कर देता है। कितने देर में? 60 मिनट लेता है, पूरा पानी बहा देता है टंकी का। तो खाली करने में वो सी वाला टैप कितना टाइम ले रहा है? 6। ए वाले टैप से भरने में कितना टाइम लगा? 30 मिनट। बी वाले टैप से भरने में कितना टाइम लगा? 40 मिनट। और अगर टंकी का ही नल खोल दिया जाए तो खाली करने में कितना टाइम लग रहा है? तो सी वाला टैप 60 मिनट में खाली कर देता है। समझ गए? If all three taps are open together, how long will it take the tank to fill up? अगर तीनों नल एक साथ खोल दिए जाएं, ए और बी भरने का काम करेंगे और सी खाली करने का काम करेगा, और हम तीनों नल एक साथ चालू कर देंगे, ए से पानी जा रहा है, बी से पानी जा रहा है, सी से पानी निकल रहा है, तो कितनी देर में टंकी भर जाएगा? तीनों नल खुले हुए हैं। ठीक है, कैसे बनाएंगे? ये बड़े अच्छे क्वेश्चन है, याद रखिएगा। कॉम्पिटिटिव लेवल में ना सबसे मजेदार क्वेश्चन इसी टॉपिक से आते हैं। इसका पूरा एक चैप्टर मिलेगा आपको। ये जो एक क्वेश्चन आप अभी देख रहे हैं ना, नल टंकी वाला, आप जब आगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जाएंगे, किसी चीज की कोचिंग वगैरह की तैयारी करेंगे जॉब के लिए, तो आप देखेंगे एप्टीट्यूड में पूरा इसका चैप्टर बना हुआ है, टाइम एंड वर्क का। टाइम एंड वर्क का पूरा एक अलग से चैप्टर। और ये जो टॉपिक है नल और टंकी वाला, इसके नाम से अलग से चैप्टर मिलेगा। इसको बोलते हैं पाइप एंड सिस्टर्न। क्या बोलते हैं? Pipe and cistern. पूरा अलग से चैप्टर मिलेगा आपको। देखना हो तो RS Agarwal साहब की एक बुक आती है कॉम्पिटिटिव लेवल की, general aptitude by RS Agarwal. वो बुक ले लीजिए, लगाइए, क्योंकि नौकरी तो सबको करनी है ना, तो तैयारी तो सबको करनी पड़ेगी। बिना क्रैक किए एग्जाम नौकरी नहीं लगेगी। अभी से बुक लीजिए, अभी से लगाइए, RS Agarwal, ठीक है, बहुत अच्छी बुक है। तो पूरे चैप्टर उसके मिलेंगे। इस जो एक एक क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं ना, इस क्वेश्चन पर पूरे पूरे चैप्टर मिलेंगे, 50-50 100-100 क्वेश्चन होंगे उसमें, और वो सिर्फ आधे मिनट में आपको बनाने होते हैं, ऐसे क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। तो इसके छोटे छोटे ट्रिक भी हैं, छोटे छोटे, जो मैं अभी यहाँ सिखाने के लिए खड़ा नहीं हुआ हूँ, क्योंकि आप लोग बोर्ड लिखने वाले हैं, नहीं तो मैं ट्रिक भी आपको बताता। आप देखते हैं आधे मिनट से भी कम टाइम में बन जाते हैं ऐसे क्वेश्चन, इतने मजेदार ट्रिक होते हैं, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल नंबर 17 कैसे बनाएंगे। हमारे पास दो नल हैं जो पानी भरने का काम कर रहे हैं, हमारे पास एक नल है जो टंकी खाली करने का काम कर रहा है। कैसे बनाएंगे? तीनों नल एक साथ खुले हैं, तो दो तो भर रहे हैं और एक खाली कर रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा इसको बनाते चलते हैं, फिर मैं लास्ट में बताऊंगा क्या हुआ, कैसे हुआ, कैसे आ गया, ठीक है। चलिए सबसे पहले जैसे काम करते आ रहे हैं उसी तरह से काम करेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम लेते हैं टैप नंबर ए। ए कितना टाइम लेता है एक वर्क को करने के लिए? एक टंकी भरना मतलब एक वर्क, एक टैंक भरना मतलब वन टैंक को क्या बोलेंगे? This is the complete part of one tank, this is our job, one complete work. एक टंकी भरना, एक काम करना, या आप उसको वन पार्ट भी बोल सकते हैं, वन टैंक भी बोल सकते हैं, जो बोलना है, ठीक है ना। ठीक है, देखिए कैसे बनाएंगे ना। जब हम ए वाली नल को चालू करते हैं, टैप ए, तो वो 30 मिनट ले रहा है ना एक टंकी भरने के लिए। सेंटेंस आप कैसे भी लिख सकते हैं, आप सब इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं ना, अपने शब्दों को यूज करके कैसे भी लिख सकते हैं आगे पीछे। देखिए कैसे बना रहे हैं ना। Part filled by tap A in 30 minutes, कितना? वन टैंक। समझ आया? यानी टैप ए जब चालू होता है तो 30 मिनट में कितना टंकी भर देता है, या इस टंकी का कितना पार्ट भर देता है? One part. One part मतलब कंप्लीट टैंक, ठीक है ना। वन पार्ट लिखो, वन टैंक लिखो। तो part filled by tap A in 30 minute कितना? One full tank has been filled up, ठीक है। 30 मिनट में भर देगा ये। तो अगर 30 मिनट में पूरी टंकी भर देता है तो एक मिनट में कितने टंकी का कितना पार्ट भर देता होगा? 30 मिनट में full part, one complete part, तो एक मिनट में कितना, ये 30 कहां चला जाएगा, ठीक है ना। सो हम यहां पर लिख रहे हैं 1 मिनट और कितना पार्ट, 1/30 पार्ट। पार्ट मतलब समझ गए ना, समझे कि नहीं समझे? उस टंकी के कितने टुकड़े करें, 30 टुकड़े, उसमें से एक पार्ट भरेगा एक मिनट में। समझे कि नहीं समझे? टुकड़े नहीं करने हैं ना, समझाने के लिए दिमाग में टुकड़े कर लीजिए कि हमने 30 पार्ट बनाए, उसमें से एक पार्ट जो भी आता होगा उतना हिस्सा खाली भरता है एक मिनट में। कौन सा नल? ये। तो ये सेंटेंस आप फिर से उतारेंगे और ऐसे लिख लेंगे, टैप ए, ठीक है, ठीक है। तो टैप ए एक मिनट में इतना हिस्सा भरता है टंकी का, एक मिनट में। याद रखिएगा टाइम वर्क वाले जितने क्वेश्चन होंगे हम सब में 1 1 1 का निकाला करेंगे, ठीक है। अब आइए, ये केस नंबर 1 हो गया ना, केस नंबर 2। हाँ, बी वाला नल जब चालू होता है ये कितना टाइम लेता था? 40 मिनट। और 40 मिनट में कितना टंकी भरता है ये? एक टंकी भरता है 40 मिनट में। तो एक मिनट में कितना हिस्सा भरता होगा उस टंकी का, ठीक है। सो इन 1 मिनट It will filled 1/40 part of the same tank. ठीक है, कौन? टैप बी एक मिनट में इतना पार्ट भरता है। ठीक बात, यहां तक समझ आया? यहां तक समझ आया कि नहीं आया? तो एक मिनट में दोनों मिल करके कितना भर देते होंगे? एक मिनट में दोनों मिलके, भाई दोनों तीनों नल चालू है ना, अभी सिर्फ हम भरने वाले की बात कर रहे हैं, ए और बी भरने का काम कर रहे हैं। एक मिनट में ये कितना भर देता है ए वाला? 1/30 पार्ट। एक मिनट में बी वाला कितना भर देता है? 1/40 पार्ट। तो दोनों चालू हैं, तो दोनों एक मिनट में कुल मिला के कितना भर दिए? तो आंसर है ये प्लस ये, एक मिनट में। समझ आया? लिखना चाहो तो लिख लो, नहीं लिखना चाहो तो मत लिखो। यहां तक समझ आया कि नहीं आया? ठीक, अब हम आते हैं सी वाले टंकी पर ना, वो क्या काम करेगा? खाली करने का। Now part emptied by tap C, C वाला नल कितना पार्ट खाली करता है, कितने देर में पूरी टंकी खाली कर देता है? 60 मिनट में। 60 मिनट में एक टंकी खाली कर देता है, तो एक मिनट में कितना हिस्सा खाली करता होगा? ठीक है ना, in 1 minute it empty 1/60 part. ठीक है, ये समझ आया? आया कि नहीं आया? आया। अब क्या करें, अब मेरे पास तीनों नल का एक एक मिनट का वर्क फंक्शन आ गया। ए वाला नल एक मिनट में 1/30 पार्ट भर देता है, बी वाला नल एक मिनट में 1/40 पार्ट भर देता है, सी वाला नल एक मिनट में 1/60 पार्ट पानी बाहर निकाल देता है, इतना खाली कर देता है पार्ट ना, टंकी का 1/60 पार्ट खाली कर देता है। समझ आ रहा है ये कि नहीं आ रहा? अब हमने तीनों नल चालू कर दिया, तो बताइए एक मिनट में कितना पानी भरेगा? ध्यान से सोचिए, तीनों नल चालू है, ए से पानी भर रहा है, बी से पानी भर रहा है, सी से पानी निकल रहा है। इमेजिन करिए तीनों नल इकट्ठे चालू हैं, घड़ी हमने चालू किया, स्टॉप वॉच, एक मिनट तक की काउंटिंग ले ली और एक मिनट के बाद नल बंद कर दिया, तीनों नल बंद कर दिए, तो कितना पानी भरा, कितना पानी निकला, आपके पास डेटा है। ये एक मिनट में कितना भर दिया होगा इतना, ये एक मिनट में कितना भर दिया होगा इतना, और ये कितना निकाल चुका उस एक मिनट में इतना। तो इतना पानी भर चुका, इतना पानी निकल चुका, तो कितना पानी बचा, कितना बचा? इतना इतना गया, इतना निकल गया, तो कितना बचा? इन दोनों का सम, जो भरा और जो निकल गया उसको निकाल दिए, तो जो बचा उतना पानी भरा है। समझे कि नहीं? इतना पानी आया, इतना पानी आया एक मिनट में, और इतना पानी निकल गया, तो बचा कितना? इन दोनों को सम करिए, इसको माइनस कर दीजिए जो निकल गया, तो जो बचेगा वो बचेगा उस टंकी में एक मिनट में। समझे कि नहीं समझे? हाँ, आप देखिए ना, therefore if All three taps are open together, then part filled by all, यानी A, B and C taps, part filled by A, B, C tap, तीनों टैप कितना पानी भरेंगे इन 1 मिनट, 1 मिनट। बताइए, तीनों नल खुले हैं तो 1 मिनट में कितना पानी स्टोर होगा उस टंकी में? ए से जितना आया, बी से जितना आया उनका सम, और सी से जितना चला गया उसको माइनस कर देंगे, जो बचेगा वही स्टोर होगा ना, समझे कि नहीं? तो देखिए इतना आया ए से, इतना आया बी से, तो हमने दोनों को जोड़ लिया, आने वाली ये हो गई और जाने वाली, अरे वही इलेक्ट्रिसिटी वाला याद करो ना, आने वाला करंट और जाने वाला करंट जंक्शन पर, तो कितना बचेगा? जितना आया और उसमें से जितना चला गया, तो जाने वाले को निकाल दो आने वाले से, जो बचेगा वो वही स्टोर रहेगा ना टंकी में। इतना तो आया 1 मिनट में ए और बी नल से, और निकल कितना गया? 1/16 निकल गया, तो इसको क्या करें अपन? माइनस, तो इसका सॉल्यूशन ही बचेगा टंकी में, है ना। इसको सॉल्व कर लेते हैं, कितना आएगा बताओ तो, एलसीएम कितना होगा? 3 4 6 का एलसीएम 12, और एक जीरो लगा लेते हैं 120, this is 120। 30 से डिवाइड करेंगे 4 1 जा 4, 4 से डिवाइड करेंगे 3 इंटू 1 3, 60 से डिवाइड करेंगे 2 इंटू 1 2, 4 3 7, 7 में से 2 गया कितना हो गया 5। This is 5 out of 120 part. हाँ, इतना पार्ट 1 मिनट में भर जाएगा खाली करने के बावजूद। सी वाला खाली कर रहा है ना, सी वाला खाली कर रहा है, खाली होने के बावजूद भी ए और बी से पानी आ रहा है, उसके बावजूद भी कितना हिस्सा भर जाएगा 1 मिनट में? कुल इतना हिस्सा भरता है, नेट इतना हिस्सा भर जाता है टंकी। तीनों नल चालू रहेंगे तो भी, ए से आ रहा है, बी से आ रहा है, सी से जा रहा है, उसके बावजूद भी 1 मिनट में कुल कितना पानी भरता है टंकी में? इतना पानी भरता है। समझे कि नहीं समझे? ये कौन सा डेटा है? 1 मिनट में इतना पानी भरा है ना। तो हमको क्या निकालना है, हमको क्या निकालना है बोलिए? तीनों नल हम इकट्ठे चालू कर देंगे तो टंकी कितनी देर में भर जाएगी? तो यही है ना, तीनों नल इकट्ठे चालू हैं तो 1 मिनट में कितना भरता है टंकी, इतना हिस्सा। तो अगर मैं यहां 1 बना दूं तो 1 टंकी भरनी है ना, ये पूरा डाटा इधर आ जाएगा तो यहाँ पर टाइम आ जाएगा। इसको मुझे क्या बनाना है, कितना पार्ट, 1 पार्ट। 1 पार्ट मतलब कंप्लीट टंकी। तो 1 बनाने के लिए इन सब नंबर को किधर लाना पड़ेगा, इक्वल के इस पार। अभी यहाँ पर 1 है और इधर पर 5/20 है, ये 120 इधर आएगा तो ऊपर चला जाएगा, 5 इधर आएगा नीचे आ जाएगा। तो ये दोनों अगर इधर आ गए इस पार तो यहाँ कितना बचा, तो एक टंकी भरने में कितना टाइम लगा, 120/5, 120/5 कितना, 24 मिनट। मिनट ही आया ना, समझे ना। हाँ, नोट करिए। Therefore all taps together filled 5/120 part in 1 minute। ठीक है ना, 5/120 part in 1 minute. So इस सबको उधर ले जाइए तो यहाँ कितना पार्ट बचेगा, 1 पार्ट। 1 पार्ट मतलब 1 टैंक, तो सब टाइम आ जाएगा उसका। Therefore same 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 same, this is 1 हाँ टैंक इन कितना, ये 120 ऊपर 5 नीचे, 1 मिनट। ये कितना होता है, 24 मिनट्स। तो 24 मिनट लगेगा एक टंकी को भरने के लिए जब तीनों नल चालू रहेंगे। इसमें से 2 भरने वाले हैं और एक खाली करने वाला है। समझ आया? ठीक है। एग्जाम्पल नंबर 18 हम डिस्कस करेंगे और हमारा एग्जाम्पल है, a pump fills a tank in 2 hours but due to a leak it takes 3 hours to fill it. If the tank is full how long will it take to empty due to the leak. ठीक है, क्वेश्चन को समझिए जरा। फिर से वही केस है पाइप एंड किस्टर्न वाला, ठीक है ना। हमारे पास छत में एक सिंटेक्स रखा हुआ है, एक टंकी रखी हुई है, और अब की बार हम उसमें पानी भर रहे हैं पंप लगा के, टुल्लू पंप, ठीक है ना, मोटर पंप, वाटर पंप, जो भी आप लोग बोलते होंगे, हम लोग टुल्लू पंप बोलते हैं, ठीक है, आप लोग भी बोलते होंगे ना टुल्लू पंप, सुने हैं कि नहीं? आप लोग भी बोलते हैं ना, हाँ, कॉमन लैंग्वेज है भाई ये टुल्लू पंप, कोई बुराई नहीं इसमें ना। ठीक, आप सुनिए ना, नीचे हम पंप लगाते हैं वाटर का ऊपर सप्लाई देने के लिए, टंकी भरने के लिए। जब मैं पंप से पानी भरता हूं तो कुल 2 घंटा लेता है मोटर और पूरी टंकी भर देता है। वो टंकी जितने लीटर की भी होगी उससे लेना देना नहीं है। पूरी टंकी कितना टाइम में भर जाएगा अगर मैं पंप से भरता हूं तो 2 घंटा। 2 घंटे में ऑलमोस्ट पूरा टैंक फिलअप हो जाता है, ठीक बात। लेकिन उस टंकी में एक छेद है नीचे, ठीक है ना, क्या है, एक छेद है।
लीक है टंकी ना, ठीक। अगर वो छेद चालू रहता है, पानी उससे निकलता रहता है छेद से, और अब मैं अगर पंप से पानी भरता हूं तो उस पंप को पूरा टंकी भरने में 3 घंटा लगता है। बिना लीक के अगर पंप पानी भरे तो कितना टाइम लेता है? 2 आवर। और लीक के साथ अगर लीक चालू हो जाए टंकी में, पानी निकलने भी लग जाए, तो फिर अगर मैं पंप से भरूं तो वही पंप कितना टाइम लेता है? 3 घंटा, जो पहले 2 घंटा लेता था बिना लीक के, है ना। तो अब बताइए, अगर मैं पूरा टंकी भर दूं, पूरा टंकी भर दूं तो उस लीक की वजह से कितना टाइम लगेगा टंकी को पूरा खाली होने के लिए? अगर लीकेज से पानी निकलता रहे तो कितने टाइम में पूरा टंकी खाली हो जाएगा? टाइम निकालना है आपको। क्वेश्चन समझ में आया या नहीं आया? आया ना? हाँ, चलिए बनाते हैं ना, फिर समझ आएगा। सबसे पहले हम पंप से लेते हैं कि पंप 2 घंटा में एक टंकी भर देता है। फॉर्मेट समझ में आ रहा है लिखने का, क्या लिखना है? देखिए ना, part filled by pump in 2 hours, कितना? एक टंकी। समझे? ये समझ में आ रहा है sentence? Part filled by pump, यानी एक टंकी में कितना हिस्सा पंप ने भर दिया 2 घंटे में? पूरा पार्ट। 1 पार्ट 1 टैंक लिखो, 1 पार्ट लिखो। 1 जब भी अपन यूज करेंगे पूरे के लिए यूज करेंगे ना, 100%, 100% को 1 पार्ट बोलते हैं, ठीक है ना। एक टंकी कितने घंटे में भरता है? 2 घंटे में भर देता है। कौन? पंप। तो एक घंटे में कितना हिस्सा भरता होगा, कितना पार्ट? अगर मैं इसको, हाँ, इसको मैं 1 घंटा बनाऊं तो ये कितना हिस्सा भरेगा? 1/2 पार्ट। पार्ट लिखो, टैंक लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। 1/2 टैंक लिखोगे तो क्या मतलब होगा? आधा टंकी। 1/2 मतलब हाफ ना, तो हाफ टंकी भर जाएगी 1 घंटे में। 2 घंटे में पूरा टंकी भरता है तो 1 घंटे में कितना भरेगा? हाफ टंकी भरेगा ना, आधा टंकी। तो ये वही 1 घंटे में आधा पार्ट भरेगा, आधा टंकी। समझे ना? समझे? बोलो ना हंस के। हाँ ठीक है, भर गया, भर गया। हाँ, आप लीक के साथ अगर लीकेज भी चालू हो जाए तो फिर इसी पंप को कितना टाइम लगता है? 3 घंटा। देखिएगा ना। नाउ अगली सिचुएशन ले रहे हैं, part filled by the same pump with leakage. ये लगाएंगे आप ना, वही पंप कितना हिस्सा भरेगा लीकेज के साथ 3 घंटे में, बताइए, इन 3 आवर्स।
3 घंटे में वही पंप लीकेज के साथ, यानी लीकेज से पानी भी निकलता जा रहा है, पंप भरता भी जा रहा है, तो 3 घंटे में कितना टंकी भर देगा? एक टंकी पूरा कंप्लीट भरता है 3 घंटे में। Again this is one tank, one tank और वन पार्ट, जो आपका दिल करे लिख लीजिए, ठीक है। तो 1 घंटे में कितना हिस्सा भरेगा अगर लीकेज चालू है? ये सेम सेंटेंस आप उतारेंगे यहां तक, इन 1 आवर कितना? 1/3 पार्ट ऑफ the tank, समझे ना। तो वही पंप लीकेज के साथ 1 घंटे में कितना हिस्सा भरेगा? 1/3 हिस्सा। पूरी टंकी है, 3 हिस्से बनाइए टंकी के, 1/3 हिस्सा भरता है अगर लीकेज चालू रहता है, और लीकेज नहीं रहता है तो आधा टंकी भर देता है 1 घंटे में। लीकेज चालू रहता है तो 1 घंटे में 1/3 पार्ट भरता है। समझ में आ रहा है सिचुएशन? आप विजुअलाइज कर पा रहे हैं दिमाग में क्या चल रहा होगा? टंकी के बारे में सोचिए, सिंटेक्स के बारे में, पानी आ रहा है, कितना भरा होगा, आधा टंकी किसको बोलते हैं, 1/3 टंकी किसको बोलते हैं, आ रहा है समझ में? एक टंकी का जो भी वॉल्यूम है उसको 3 टुकड़े करके सोचिए, एक टुकड़ा भरा है, 2 हिस्सा खाली है अभी, तो 1 घंटे में 1/3 पार्ट भर देता है लीकेज के साथ, ठीक है। अच्छा, आप अगर पूरी टंकी भर जाए तो लीकेज कितना टाइम लेगा उसको खाली करने के लिए? यही चीज तो हमको नहीं पता ना, तो इसी को क्या मान लें, कितना टाइम लेता होगा? एक्स, एक्स our ना, आवर में चल रही है स्टोरी, तो हम क्या बोलेंगे, आवर में ही चलेंगे। बताइए ना। Now let part emptied by leakage in, जरा सोचिएगा ना, part emptied by leakage in इतने घंटे में एक टंकी खाली हो जाएगी। कितने घंटे में? कितने घंटे में? एक्स घंटे में पूरी टंकी खाली, तो इसको मैं कितना लिखूं? एक्स घंटा। हमने क्या माना, let leakage takes x hour to empty one complete tank. समझ आया? लीकेज एक्स घंटा लेता है एक टंकी को खाली करने के लिए, तो जरा बताइए एक्स घंटे में पूरी टंकी खाली होती है तो एक घंटे में कितना हिस्सा खाली होता होगा? ठीक है ना। सो इसको मैं लिख रहा हूं 1 आवर में कितना पार्ट खाली हुआ, 1/x part empty हो गया। किसके द्वारा? लीकेज के द्वारा। समझ आ जाएगा? लिख लेंगे सेंटेंस, लिख लेंगे ना, समझ आया? यहां तक आया पक्का? अब देखिए एक घंटे में इतना पार्ट ये खाली करता है, कैसा वेरिएशन है ये, कैसे बनाएंगे इसको सोचिए, आप ही लोग सोचिए अब कैसे बनेगा। यहां तक तो हो गया डाटा हैंडलिंग, एनालिसिस का काम हो गया ना, अब हम कैसे बनाएंगे?
कैसे बनाएंगे? हमारे पास ये दो ऑप्शन है। एक घंटे में सादा पंप सिर्फ बिना लीकेज का इतना हिस्सा भरता है, एक घंटे में लीकेज चालू है इतना भर देता है लीकेज के साथ, यानी पानी निकल भी रहा होगा और इतना भराता है, और लीकेज अकेला एक घंटे में इतना हिस्सा खाली करता है। कैसे बनाएंगे? सोचिए सोचिए कैसे बनेगा। फिर से सोचिए, ये जो 1/3 पार्ट है ये कौन सा है, पढ़िए जरा। हमने पंप चालू किया, लीकेज भी चालू है, पंप से पानी भी आ रहा है, लीकेज से पानी जा भी रहा है, दोनों काम इकट्ठे हो रहे हैं। और एक घंटे में कितना हिस्सा भरा? 1/3 हिस्सा भरा। लेकिन इस हिस्से में कौन कौन शामिल हैं? पानी का आना भी शामिल है और निकलना भी शामिल है, दोनों चीजें चल रही हैं एक साथ, तब जाके 1/3 पार्ट भरता है एक घंटे में। यानी इस वर्क में, इस फंक्शन में दोनों चीजें एक साथ चल रही हैं, पानी का भरना भी और लीकेज से पानी का निकलना भी, तब जाके एक घंटे में 1/3 पार्ट भरता है। समझे ना? यानी इसमें क्या क्या हो रहा है, पानी भर भी रहा है और पानी निकल भी रहा है। बताइए कितने घंटे तक चला पंप? एक घंटे तक चला, पानी भरा भी और पानी निकला भी। अब बताइए एक घंटे में पंप कितना पानी भरता है? एक घंटे में, फिर से सुनिए, फिर से सुनिए, एक घंटा चला, 1/3 पार्ट भरा, लेकिन कब? 1/3 पार्ट कब? सिर्फ इस प्रोग्राम को सोचिएगा, ये वाला वर्क, इस वर्क के बारे में ध्यान लगा के सोचिए। ये जो काम हो रहा है एक घंटे में, 1/3 पार्ट का भर जाना सिंटेक्स के अंदर, इतना हिस्सा भर जाना, इस वर्क में कौन कौन सी चीजें साथ में चल रही हैं? आंसर है पानी का आना भी है और पानी का लीकेज से निकलना भी है, दोनों काम इकट्ठा चल रहा है। कितनी देर तक चल रहा है ये काम? अब बताइए, अगर मैं सिर्फ बोलता हूं पंप के बारे में सोचिए, एक घंटा में कितना पोर्शन पंप भर देता है? ये काम हो रहा है ना भरने का, तो एक घंटा तक अगर पंप चला तो पंप कितना भरेगा एक घंटे में? इतना भरेगा। एक घंटे तक पानी निकलने का काम भी हो रहा है, तो एक घंटे में कितना पानी निकल जाता है? इतना पानी निकल जाता है। और कुल मिला जुला के कितना बचता है पानी एक घंटे में? कुछ पानी आया, कुछ निकल गया, बचा कितना? इतना पार्ट भरा। तो ये पार्ट किसके बराबर है? आंसर है भरने और निकलने के बराबर। तो ये अकेला किसके बराबर होगा? एक घंटा तक चला ना, इसमें दोनों चीजें चल रही हैं। क्या? इसमें पानी एक घंटे में आया भी पंप से और एक घंटे में निकल भी गया पंप से। उसी एक घंटे के अंदर पानी गिरा भी टंकी में, उसी एक घंटे के अंदर लीक से पानी निकल भी गया टंकी से, समझे ना? तो ये किसके बराबर हुआ? तो आंसर है एक घंटे में पंप जितना पानी भरता है और एक घंटे में जितना पानी निकल जाता है। तो आया हुआ पानी ऐड होगा, निकला हुआ पानी माइनस हो जाएगा और बचा हुआ पानी ये रहा। तो कैसे निकालेंगे? ये किसके बराबर हुआ? नहीं सोच पा रहे हो? According to the question, नहीं सोच पा रहे ना? हाँ सोच पा रहे हो? आ रहा है दिमाग में पिक्चर आ रहा है कि नहीं? ये कौन सा पानी है? बचा हुआ। कितना पानी बचेगा भाई? एक तरफ से पानी आ रहा है, एक तरफ से पानी निकल रहा है, तो कितना बचेगा? इसको मैं समझाता हूं। हमने 1 घंटा तक मशीन चलाया, मैंने कहा 100 लीटर पानी आया। कितना लीटर? एक घंटे में मेरा पंप अकेला कितना लीटर भर देता है? 100 लीटर भर देता है। और अगर मैं नल चालू कर दूं नीचे लीक वाला, तो एक घंटे में वो 40 लीटर पानी गिरा देता है। कितना गिरा देता है? यानी अगर पंप भरेगा तो एक घंटे में कितना भर देगा? 100 लीटर। और सिर्फ लीक चालू कर दें तो लीक से कितना पानी एक घंटे में निकल जाता है? 40 लीटर। अब हमने ना दोनों चालू कर दिया, भरने वाला पंप भी, निकलने वाला लीकेज भी। तो ये एक घंटा तक चलेगा तो ये कितना पानी भरेगा? 100 लीटर। ये एक घंटा तक पानी निकालेगा तो कितना निकालेगा? 40 लीटर। इसमें कितना आया, कितना बचा रहेगा? 60 लीटर बचा रहेगा। ये वही तो है 60 लीटर। एक घंटा तक चला पंप अकेला बिना लीकेज के, 100 लीटर भर दिया। एक घंटा तक पानी निकलता रहा, 40 लीटर निकल गया। अब हमने दोनों काम इकट्ठे चालू कर दिए, लीकेज के साथ पानी भरना शुरू कर दिया। एक घंटा तक पंप चला, कितना पानी बचा? 60 लीटर। ये रहा 60 लीटर। तो ये 60 लीटर किसके बराबर है? 100 लीटर आया, 60 लीटर चला, 40 लीटर चला गया, तो 100 माइनस 40 के बराबर है ना ये 60 लीटर। तो ये किसके बराबर हुआ? अभी भी नहीं आया समझ में? अभी भी नहीं आया? हाँ देखो तो जरा, इतने में भी नहीं आया तो फिर क्या आएगा? देखिए जरा, आया कुछ पिक्चर दिमाग में? एग्जाम्पल देने से भी नहीं आया। नल चलता है बिना लीकेज के 100 लीटर पानी भरता है एक घंटा में। लीकेज चलता है बिना पानी भरे, यानी खाली लीकेज चालू करें, 40 लीटर पानी एक घंटा में निकाल देता है। अगर मैं लीकेज को भी खोल दूं और पंप भी चालू कर दूं तो पंप से तो एक घंटा में 100 लीटर ही आएगा ना, और लीकेज से एक घंटा में 40 लीटर ही जाएगा ना, तो टंकी में कितना पानी बचेगा? 60 लीटर ना। तो यही तो है 60 लीटर। तो ये 60 लीटर किसके बराबर हुआ? 100 लीटर आया, 40 लीटर चला गया, तो 100 माइनस 40 के बराबर हुआ ना। यही तो लिखा, 60 लीटर पानी बचा हुआ, 100 लीटर आया, 40 लीटर चला गया, तभी ना 60 बना। समझे भैया? This is 1 3 is equal to कितना? 1/2 आया और 1/x चला गया।
समझे नहीं समझे? एलसीएम लो जरा इस पार्ट का। This is 2x, 2 divide करेंगे कैंसिल हो जाएगा, x बचेगा, x multiplied by 1 x, x divide करेंगे x cancel हो जाएगा, 2 बचेगा 2। This is 1/3। Cross multiply कराइए, this is 2x is equal to 3x minus 6। ये 2x उधर ले जा रहे हैं, 6 इधर बुला ले रहे हैं। So this is x is equal to 6। What is x? What is x? Let part emptied by leakage in x hour is equal to 1 tank. यानी एक टंकी को खाली करने के लिए, लीकेज द्वारा खाली करने के लिए कितना टाइम लगता था? x, यही तो वो टाइम है, x our, ठीक है ना, ठीक है। So leakage takes 6 hour to empty the tank. This is our answer. Leakage 6 घंटा लेगा टंकी को खाली करने के लिए। समझ में आया क्वेश्चन? थोड़ा सा फिर से विचार करिए, फिर से सोचिए, फिर से देखिए। जब तक आप खुद से एनालाइज नहीं करेंगे आप इसके क्वेश्चन नहीं बना पाएंगे, याद रखिएगा।